Next level.
नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। आपने स्टूडियो वन खोला और सबसे पहले यहां गए न्यू सॉन्ग, इस पे क्लिक किया, आपके सामने खुल गई ये विंडो। सबसे पहले हम यहां पर देंगे सॉन्ग टाइटल। चलिए इसका नाम रखा हमने स्टार्ट। कहीं भी आप सेव कर सकते हैं, सी ड्राइव, डी ड्राइव, जहां भी आप चाहें। बाय डिफॉल्ट आप देख सकते हैं पाथ यहां पर वो सेव हो रहा है। इसके बाद आएगा सैंपल रेट। बाय डिफॉल्ट होता है वो 44.1 किलो हर्ट्ज और अलग अलग सैंपल रेट हैं, ये क्या है हम डिटेल में बाद में पढ़ेंगे। इसके बाद आती है रेजोल्यूशन। बाय डिफॉल्ट वो 24 बिट है, बहुत साल पहले 16 बिट थी और आने वाले वक्त में वो 32 या 64 भी हो सकती है, जो आप यहाँ देख सकते हैं। बाय डिफॉल्ट हम 24 रख रहे हैं। ये क्या चीज़ है इसके बारे में हम पढ़ेंगे। टाइम बेस बार्स बेस्ड रहता है, वैसे हम यहाँ सेकेंड्स, सैंपल्स या फ्रेम्स के हिसाब से भी कर सकते हैं। फिर आती है सॉन्ग लेंथ 5 मिनट, जो बाद में कम या ज़्यादा हो सकती है। टेम्पो जो हम बाद में चेंज कर सकते हैं, बाय डिफॉल्ट ठीक है जो भी यहाँ लिखी है 120। अगर आपको ऑलरेडी मालूम है कि आपकी ताल क्या होने वाली है, टेम्पो क्या होने वाली है गाने की, तो आप यहाँ सिंपली क्लिक करेंगे, आप लिखेंगे 90, that's it. Time signature four by four, आप न्यूमिरेटर या डिनोमिनेटर चेंज करके उसकी ताल, उसका टाइम सिग्नेचर चेंज कर सकते हैं। जिन स्टूडेंट्स को टाइम सिग्नेचर के बारे में नहीं मालूम, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, इसके ऊपर पूरा डिटेल्ड लेक्चर बहुत जल्दी आने वाला है। दुनिया में 99.9% जो गाने हैं वो फोर बाय फोर पे ही बने हैं, इसलिए भूल जाइए और क्लिक कीजिए ओके। हमारे सामने आ गया ये सेक्शन, जो कि सेक्शन 1 है, सेक्शन 2 है और सेक्शन 3 है। हमारा सारा जो काम है, पूरी प्लेलिस्ट है वो यहाँ पर होगी, पूरा वर्क स्पेस यहाँ पर, उसके बहुत सारे कंट्रोल्स होंगे और यहाँ पर होगा हमारा ब्राउजर। मैं टॉप पे जाता हूँ तो काफ़ी सारी हमें ऑप्शंस दी गई हैं, नीचे भी काफ़ी सारी ऑप्शंस हैं जो हम एक एक करके देखते जाएंगे। और बिल्कुल बॉटम राइट पे जाते हैं तो तीन बटन हैं, ब्राउज, मिक्स, एडिट। ब्राउज अभी ऑन है, क्लिक किया वो ऑफ हो गया, वापस क्लिक किया वो ऑन हो गया और आपके सामने ये ब्राउज विंडो आ जाती है। ब्राउज विंडो क्या है आप यहाँ भी देख सकते हैं, इंस्ट्रूमेंट्स, इफेक्ट्स, लूप्स, फाइल्स, जो कि यहाँ भी है। Instruments, effects, loops, files, cloud, shop, pool, ये सब क्या है धीरे धीरे हम आगे जाके सीखते रहेंगे। फाइल डेस्कटॉप से लेके कहीं भी, स्टूडियो वन, किसी और फोल्डर से आप कुछ भी लेना चाहें तो यहाँ से उठा सकते हैं। लूप्स, जो बहुत सारी लूप्स हमने ऑलरेडी डाउनलोड की हैं इसके अंदर दिखा देगा। इफेक्ट्स, जो भी बहुत सारे इफेक्ट्स हमने म्यूजिक के दौरान लगाने हैं वो यहाँ से दिख जाएंगे और जो इंस्ट्रूमेंट्स हमने यूज करने हैं वो यहाँ से दिख जाएंगे। फिर आता है मिक्स। मिक्स पे क्लिक किया तो हमारा मिक्सर खुल जाता है। अभी फिलहाल सॉन्ग का कुछ है ही नहीं, इसलिए यहाँ पर मिक्सर फिलहाल नजर नहीं आ रहा। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते रहेंगे, मिक्सिंग की तरफ बढ़ते रहेंगे, ये बटन जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा, आप सीखते जाएंगे। क्लिक किया वो चला गया। यहां से आया एडिट।
और यहाँ पर हमारी एडिट विंडो खुल जाती है। जो भी ट्रैक हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, चाहे वोकल ट्रैक है, चाहे पियानो है, चाहे ड्रम है, चाहे गिटार है, उसको एडिट करने के लिए यहाँ पर बहुत सारी ऑप्शंस आ जाएंगी। वापस क्लिक किया एडिट और ये चले गया। इसके बाद आता है ये सेक्शन, और यहाँ सबसे ज़्यादा, सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट है वो है कि हमें कोई ट्रैक बनाना है। ट्रैक जिसके ऊपर हम काम करेंगे। ट्रैक बनाने के तीन तरीके हैं। या तो सिंपल, बहुत ईजी, आप अपने कीबोर्ड पे क्लिक करेंगे टी, टी फॉर टाइगर, आपने टी पे क्लिक किया और आपके सामने ये विंडो खुल गई। यहां से हम कोई भी उसका नाम रख सकते हैं, इंस्ट्रूमेंट या ऑडियो या ऑटोमेशन, कौन सा ट्रैक बनाना चाहते हैं वो भी आप बना सकते हैं। चलिए इसे हम ऑडियो ट्रैक बनाते हैं और ओके करते हैं। सिंपली ऑडियो ट्रैक बन गया जिसका नाम है हेलो। दूसरा तरीका, डबल क्लिक। इस खाली एरिया में डबल क्लिक किया, अगेन वैसे ही विंडो खुल गई। इस बार हम कोई इंस्ट्रूमेंट ट्रैक बनाते हैं और इसका नाम लिखते हैं नमस्ते। अगेन बन गया। तीसरा तरीका, प्लस, प्लस पे क्लिक किया, फिर से वही विंडो खुल गई और हमने एक और ऑडियो ट्रैक बनाया, इसका हमने नाम रखा हाय। ओके, इस तरह से ये बनते जाएंगे। सिंपली टी पे क्लिक किया, okay, T okay, T okay, कितना आसान। और अगर मुझे वापस रिमूव करना है तो दो तरीके हैं, राइट क्लिक करूंगा, रिमूव ट्रैक, सिंपल, या फिर shift T, shift T, shift press करके T, T for tiger, shift press करके, सो इजी। इस ट्रैक को किस तरह से भरना है, यहाँ पर कुछ ऑडियो चाहिए या कोई मिडी फाइल चाहिए, वो हम आगे आगे देखते जाएंगे। यहाँ नीचे आते हैं तो सबसे पहले जो आपको दिख रहा है वो है मिडी। यहाँ लिखा भी है ओपन मिडी मॉनिटर, इस पर क्लिक करेंगे तो मिडी का मॉनिटर खुल जाता है। इसे बंद करते हैं। अगर आपने कोई मिडी कंट्रोलर कनेक्ट कर रखा है और उसकी अगर आप की प्रेस करेंगे तो यहाँ पे वो हाईलाइट होगा, जिससे आपको पता लग जाएगा कि जो मिडी कीबोर्ड है वो कनेक्टेड है। फिर यहाँ आती है मेरी परफॉर्मेंस, उसके बाद वही जो हमने शुरू में देखी है ऑप्शंस। ये बता रहा है कि कितनी स्पेस हमारे कंप्यूटर में बची है, तकरीबन पौने बारह घंटे अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर कितना सेकंड है जो टाइम बता रहा है, ये बार्स बता रहा है, एक से लेके दो तक पहला बार, दो से लेके तीन तक दूसरा बार और सो ऑन। ये क्या चीज़ें हैं ये भी हम पढ़ेंगे। इसके बाद वही रिवाइंड, फॉरवर्ड, बिल्कुल शुरू से चलने के लिए, स्टॉप, प्ले, रिकॉर्ड, लूप, एक एक चीज़ बहुत ही क्लियरली हम आराम से आगे देखेंगे। फिलहाल मैं आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ। ठीक, ये मेरा लेफ्ट चैनल, मेरा राइट चैनल, यहाँ पर आ जाएगा मेरा मेट्रोनोम। मेट्रोनोम क्या चीज़ है? जो हम कुछ भी गाना गुनगुनाते हुए साथ साथ टैप करते हैं या स्नैप करते हैं, हम्म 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 तो ये जो क्लिक हम देते रहते हैं सो that हम टेम्पो से या ताल से ऑफ ना हो, बेताल ना हो जाएं, इसलिए हमें मेट्रोनोम की ज़रूरत पड़ती है। अगेन वही टाइम आ गया, यहाँ पर टेम्पो आ गई, यहाँ से आप की भी चाहें तो सिलेक्ट कर सकते हैं, पर इसकी कोई खास ज़रूरत नहीं है। फिलहाल हमने इसका एक ओवरव्यू देखा, बढ़ते हैं अगले लेक्चर की ओर। तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Next level.